हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit है। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics बीएससी। सुन, आज मैं आपके सामने Laplace Transform की जो Multiplication Property होती है वो मैं आपके सामने बताऊंगा, प्लस इनवर्स लाप्लास में इसको कैसे यूज किया जाता है ये भी मैं बताने की कोशिश करूंगा। तो सुन देखिए, सो बात करेंगे सुन Multiplication Property. अगर हमारे पास एफ टी कोई फंक्शन दे रखा है तो लाप्लास ऑफ एफ टी अगर एफ एस के बराबर है तो आपसे पूछा जाए कि टी एफ टी का लाप्लास क्या होगा। Example लेते हैं यार, Example से समझेंगे। मान लीजिए अगर आपसे ये पूछा जाए कि what is a Laplace of t sine two t, तो यार भैया आपको ये पता है कि सर मुझे ये मालूम है कि साइन टू टी का लाप्लास कितना होता है। यार ये होता है हमारे पास one upon s square plus, मतलब two upon s square plus four होता है, राइट। ये हमारे पास इसका Laplace Transform होता है। तो यार अगर टी से मल्टीप्लाई किया जाए तो इसका लाप्लास क्या होगा? तो ये प्रॉपर्टी इसी के बारे में है कि अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन एफ टी है उसका लाप्लास अगर हमें पता है तो टी एफ टी का लाप्लास कुछ नहीं होगा, जो भी हमारे पास एफ एस इसको डिफरेंशिएट करके माइनस कर दो आगे। Example जैसे हमारे पास इसका पूछा जा रहा है तो यहाँ पे क्या होगा, इसमें माइनस का d by d s of two upon s square plus four. भैया इसको डिफरेंशिएट कर दो विथ रेस्पेक्ट टू एस, है ना। तो यार हमारे पास इसका जो डेरिवेटिव होगा वो क्या होगा, सुन एस स्क्वायर प्लस फोर का whole square and then s square का टू एस होगा, तो सुन ये हमारे पास फोर एस हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस होगा। तो सुन यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका Laplace Transform हो जाएगा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि what is a Laplace of, मैं यहां पे लेता हूं, आपसे ये पूछा जाए कि what is a Laplace of t cos three t, तो भैया हम क्या करेंगे, सबसे पहले Laplace of cos three t निकालेंगे। तो यार हमारे पास इसका वैल्यू क्या आएगा, s upon s square plus nine. तो Laplace of t cos three t की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, तो ये आ जाएगा माइनस का d by d s of s upon s square plus nine. इसमें जो भी इसका डेरिवेटिव होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, आगे माइनस हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल उठेगा सर टी स्क्वायर हो तो क्या करेंगे, तो टी स्क्वायर तो क्या करेंगे, सुन एक बार इसका डेरिवेटिव करेंगे फिर दूसरी बार इसका वापस डेरिवेटिव करेंगे ना, जितनी बार टी आएगा उतनी बार डी बाई डी एस करके माइनस करते जाएंगे, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास ये प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमारे पास T F T D T है तो ये आ जाएगा माइनस का d by d s of f s. अगर टी पावर एन है तो minus one power n, n time यहाँ पे क्या आएगा, एफ एस का डेरिवेटिव हो जाएगा। अब आपके मन में एक छोटा सा Example देते हैं कि अगर बाई चांस ये क्वेश्चन आपसे ये पूछ लिया जाए कि जैसे टी साइन टू टी का लाप्लास तो आपको पता पड़ गया, पर अगर आपसे ये पूछा जाए कि what is the Laplace of e की power minus t t sine two t, है ना, तो यार क्या करेंगे भैया, यहां तक तो हमें पता पड़ ही गया। अब जहां पर भी एस है वहां पे क्या, ये हमारे पास फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम हो जाएगी, जहां पर भी एस है वहां पे क्या रख देंगे बेटा, एस प्लस वन, याद है ना भैया। अरे यार ये तो लाप्लास आ ही गया, अब इसका और निकालना तो क्या करेंगे, जहां पर भी एस है वहां पे क्या रख देंगे हम, एस प्लस वन, है ना। ये फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम का कंसेप्ट अगर आपने नहीं देखा तो आप आई से जाके मेरे वीडियोस को देख सकते हैं। क्लियर है, है ना।
तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो सुन multiplication property for the inverse Laplace क्या होता है, अब ध्यान देना, बड़ा अच्छी अच्छी चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे कि यार स्टूडेंट मैं आपको अभी बताया था कि लाप्लास ऑफ एफ टी, ध्यान देना कि लाप्लास ऑफ एफ टी जो होता है वो हमारे पास एफ एस होता है, ध्यान देना। तो Laplace of T F T की जो वैल्यू होती है, है ना यार, वो हमारे पास क्या होती है, माइनस का, मैं इसको लिख दूं D by D S of F S, तो इसमें D by D S of F S जो होता है इसको मैं ऐसा लिख दूं माइनस का एफ डैश एस, चलेगा भैया, है ना। तो सुन यहाँ पे क्या करें, अब ये तो होती है लाप्लास की बात, अब बात करते हैं सुन इनवर्स लाप्लास में क्या होता है। तो सुन ये एल उधर गया तो Laplace inverse of F S is equal to F T, तो यार ये एल उधर गया तो लाप्लास इनवर्स ऑफ माइनस का F dash S is equal to क्या आएगा, टी एफ टी। क्लियर है बेटा, ये जो एफ टी इसकी जगह वैल्यू रख दो, तो यार यहां से हमारे पास इसकी जो वैल्यू, और ये माइनस हटाओ, तो सुन Laplace inverse of F dash S की जो वैल्यू होगी माइनस उधर गया और ये आएगा T Laplace inverse of F S. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो कहने का मतलब ये होता है कि अगर हमारे पास Laplace of in Laplace inverse of F S अगर एफ टी है तो यहां पे ये डेरिवेटिव का लाप्लास इनवर्स क्या होगा, सुन आगे माइनस टी हो जाएगा, बाकी ये हमारे पास F T as it is आ जाएगा, या Laplace inverse of F S हो जाएगा। हम ये समझ सकते हैं कि जब भी हमारे पास डेरिवेटिव को हटाया जाता है तो आगे माइनस टी आ जाता है, जब टी को अंदर डाला गया तो डेरिवेटिव आएगा, जब टी बाहर निकलेगा तो डेरिवेटिव हट जाएगा, राइट, है ना। जैसे मैंने अभी आपके सामने Multiplication Property बताई थी कि जैसे ही टी मल्टीप्लाई होता है तो डेरिवेटिव लग जाता है, राइट। अब इनवर्स में क्या होगा, टी हटेगा, है ना, तो हम क्या करेंगे वहां पे डेरिवेटिव हटा देंगे उसका, राइट, है ना। मतलब जैसे ही हम टी बाहर निकालोगे तो डेरिवेटिव हट जाएगा। Example, अब आप बोलोगे सर यहां पे ये वाली जो प्रॉपर्टी कब यूज होती है, जब हमारे पास कभी भी आपसे लॉग वाले फंक्शन का इनवर्स लाप्लास पूछ ले या टेन इनवर्स या कोट इनवर्स टाइप के फंक्शन आ जाए उसका लाप्लास इनवर्स पूछ ले, तो यार वहां पे हम इसको यूज करते हैं। Example लेते हैं, है ना। फॉर Example अगर आपसे ये पूछा जाए कि what is a Laplace inverse of log s minus four upon s plus three, भैया लॉग का लाप्लास इनवर्स का मैंने फार्मूला ही नहीं बताया आपको, राइट। तो अगर इसका निकालना तो क्या करेंगे, तो बेटा हम क्या करेंगे, इस अंदर वाले को एफ एस मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं भैया, एफ एस मान लेते हैं। सुनना मेरी बात, क्या करेंगे बेटा, इसको हम एफ एस मान लेते हैं। अब हम जानते हैं ये लॉग ए बाई बी है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा log s minus four minus log s plus three हो जाएगा। बेटा हम इसका डेरिवेटिव करते हैं, जैसे डेरिवेटिव करोगे तो ये कितना आएगा, एस माइनस, देखो लॉग हट गया यार भैया। अब हम क्या करते हैं, इसका लाप्लास इनवर्स निकाल लेते हैं। तो Laplace inverse of F dash S, बेटा जैसे इसका लाप्लास इनवर्स लोगे तो हम जानते हैं कि इसका जो लाप्लास इनवर्स आता है one upon s minus four, है ना, minus Laplace inverse of one upon s plus three, right. तो हम जानते हैं कि इसका जो लाप्लास इनवर्स आता है वो आता है ई की पावर फोर टी माइनस ई की पावर माइनस थ्री टी आ जाएगा। और बेटा इसका ये डेरिवेटिव है Laplace inverse of F dash S, हमें क्या निकालना भैया, हमें तो एफ एस का लाप्लास इनवर्स, अरे यार ये एफ एस माना ना, तो मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए Laplace inverse of F S. मेरे पास निकल रहा है Laplace inverse of F dash S, पर मुझे अगर ये चाहिए तो क्या करूंगा, डेरिवेटिव हटाऊंगा। भाई इस डेरिवेटिव को हटाएंगे तो बाहर क्या आ जाएगा, माइनस का टी आ जाएगा। तो जैसे अगर मैं बात करूं वहां पे, तो बेटा यहाँ पे क्या आएगा, माइनस का टी।
Laplace inverse of F S. भैया मैं ऐसा लिख सकता हूं इसको, अरे यार इसको मैं ऐसा लिख सकते हैं यहां से, है ना, बाय this use. तो ये आ जाएगा हमारे पास e की पावर फोर टी माइनस ई की पावर माइनस थ्री टी आएगा। इस माइनस टी को क्या कर दो भैया, डिवाइड कर दो यार। जैसे आप इसको डिवाइड करोगे तो यार ये ई की पावर माइनस थ्री टी पहले आ जाएगा, ई की power four t upon t. This is the form, this is the answer, है ना। और इस तरह से हम लाप्लास इनवर्स को यहाँ पे यूज करते हैं। क्लियर है? तो यार ये आपको आना चाहिए, है ना। इसमें मैं आपके सामने एक क्वेश्चन और लेता हूं। बाई चांस अगर आपसे ये पूछा जाए कि what is the Laplace inverse of tan inverse s, है ना, अगर इसका लाप्लास इनवर्स पूछे तो क्या करेंगे? तो बेटा हम क्या करेंगे, F S is equal to इसको ले लेंगे टेन इनवर्स एस, राइट। हम इसका जब डेरिवेटिव करेंगे तो एफ डैश एस कितना आ जाएगा, सुन one upon s square plus one होता है इसका लाप्लास इनवर्स, राइट, है ना। अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ लाप्लास इनवर्स ले लेते हैं भैया, है ना। जब दोनों तरफ लाप्लास इनवर्स लेंगे तो क्या आएगा बेटा, Laplace inverse of one upon s square plus one हो जाएगा। बेटा हम जानते हैं यहाँ पे क्या आएगा, माइनस टी आ जाएगा ये। अरे भैया याद है ना, डेरिवेटिव हटता है तो आगे ही आ जाता है। तो यार ये आ जाएगा हमारे पास साइन क्या आ जाएगा, सुन टी आ जाएगा। इस माइनस टी को डिवाइड कर दो तो Laplace inverse of F S is equal to यहाँ पे क्या आएगा सुन, माइनस का साइन टी अपॉन टी। सुन यार ये हमारे पास क्या आता है, इसका लाप्लास इनवर्स आता है। तो इस तरह से हम इसको बहुत ईजिली यहाँ पे कर सकते हैं। क्लियर है? तो आपको इसके बारे में पता होना अति आवश्यक। जैसे हमारे पास एक छोटा सा क्वेश्चन दे रखा है कि find the Laplace transform of t cos two t and उसकी हेल्प से आपको इस इंटीग्रेशन की वैल्यू निकालनी है। तो सुन, जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले Laplace of cos two t निकालेंगे। तो बेटा हम जानते हैं इसकी वैल्यू क्या आएगी यार, s square upon s upon s square plus four आ जाएगा। Now Laplace of t cos two t, तो बेटा क्या करेंगे यहाँ पे माइनस का d by d s of s upon s square plus four हो जाएगा। याद है बेटा, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो हम जानते हैं you upon we से होता है, तो कैसे करेंगे यार, माइनस तो बाहर है, एस स्क्वायर प्लस फोर को छोड़ा, इसे इसका किया तो वन माइनस इसको छोड़ेंगे तो two s upon s square plus four का होल स्क्वायर होगा। बेटा यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ ध्यान दीजिएगा, माइनस का s square plus four minus का two s square upon s square plus four का होल स्क्वायर आएगा। बेटा इस माइनस को अंदर लेंगे तो ये आएगा एस स्क्वायर माइनस का four upon s square plus four का होल स्क्वायर। सुन ये जो फार्मूला है, ये जो वैल्यू है, ये कितनी है, Laplace of two cos t cos two t आए, राइट। पर हमें तो ये बोला जा रहा है कि इसकी वैल्यू निकालो। पर बेटा हम जानते हैं कि लाप्लास का हमारे पास फार्मूला क्या होता है। लाप्लास का फार्मूला हमारे पास ये होता है कि किसी भी फंक्शन का लाप्लास होता है तो उसका फार्मूला होता है जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus s t f t d t होता है, राइट। तो बेटा यार यहाँ से हमारे पास जो लाप्लास दे रखा है वो ये दे रखा है, ये बेटा ये एल हटेगा, ये एफ टी है, तो जैसे मैं इसको अप्लाई करूंगा तो यहाँ से क्या आएगा बेटा, ये आ जाएगा Laplace of t cos two t की वैल्यू हम जानते हैं क्या होता है, जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus s t t cos two t d t. और हम जानते हैं यार इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, s square minus four upon s square upon four का होल स्क्वायर आएगा। अब बेटा हमें किसकी वैल्यू निकालनी है यार, माइनस टी पूछ रहा है, तो जहां पर भी एस है वहां पे क्या रख देते हैं बेटा, वन रख देते हैं। जैसे ही वन रखेंगे तो ये आएगा जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus t t cos two t d t आ जाएगा।
यहाँ वन रखेंगे तो one minus four upon one plus four का होल स्क्वायर आएगा, तो ये आएगा माइनस तीन अपॉन यहाँ पे क्या आएगा सुन ट्वेंटी फाइव आएगा। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका आंसर आ जाएगा। तो यार इस तरह से इस प्रकार के क्वेश्चन को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। जैसे ये हमारे पास पूछा जा रहा है कि what is Laplace of e की power two t t sine hyperbolic t. तो यार भैया सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे Laplace of sine hyperbolic t का लाप्लास निकालेंगे, है ना। तो यार हम जानते हैं इसका लाप्लास होता है s square minus one, right. फिर हम क्या करेंगे यार, टी साइन हाइपरबोलिक टी की वैल्यू निकालेंगे। तो बेटा कितना आएगा, माइनस का d by d s of one upon s square minus one, है ना। तो सुन इसका हम करेंगे तो वन अपॉन एक्स टाइप करो, तो वन अपॉन एक्स का होता है माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, तो मतलब ये हो जाएगा एस स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, और एस स्क्वायर को हम करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, टू एस हो जाएगा। अब हमें क्या करना है सुन यहाँ पे लाप्लास ऑफ ई की power two t t sine hyperbolic t, तो बेटा जहां पर भी एस है वहां पे क्या रख देंगे हम, एस माइनस टू लगा देंगे। तो यार एस माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर आएगा। तो यार इस प्रकार से इसका क्वेश्चन का आंसर बहुत इजीली हम निकाल सकते हैं। इस अब देखो इनवर्स लाप्लास की बात, ये आपसे पूछा रहा है कि what is Laplace inverse of this one, है ना। तो बेटा जब भी लाप्लास इनवर्स निकाला जाता है तो हम क्या करेंगे, ये हमारे पास जो फंक्शन दे रखा है जिसका इनवर्स निकालना है उसको आप एफ एस मान लीजिए, है ना। और बेटा यहाँ पे ये एस स्क्वायर इसका हम एलसीएम ले लेते हैं, तो ये आएगा s square plus one upon s square power one by two हो जाएगा, राइट। नाउ बट हम क्या करते हैं, वन बाई टू को बाहर निकाल लेते हैं। तो वन बाई टू बाहर निकालेंगे तो ये आएगा लॉग ए बाई बी, है ना। तो मैं इसको लिख देता हूँ log s square plus one minus का लॉग एस स्क्वायर आएगा, राइट। हमें लॉग हटाना है बेटा, जब भी लॉग हटाना होता है तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा। तो वन अपॉन टू बेटा यहाँ पे क्या आएगा, ये आएगा two s upon s square plus one minus ये आएगा two s upon s square आएगा। ये एस से एस कैंसिल हो गया बेटा, टू को बाहर निकाल दो तो एफ डैश एस की वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी सुन, ये आएगा s upon s square plus one minus one upon s होगा। बेटा दोनों तरफ लाप्लास इनवर्स ले लो यार भैया, है ना। तो जब लाप्लास इनवर्स लेंगे तो यार Laplace inverse of s upon s square plus one minus Laplace inverse of one upon s हो जाएगा, राइट। बेटा ये आएगा माइनस का t Laplace inverse of F s हो जाएगा, देन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी कॉस टी माइनस वन, बेटा इसको टी को डिवाइड कर दो तो सुन Laplace inverse of F s is equal to one minus cos t upon t. सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका लाप्लास इनवर्स आ जाएगा। तो यार इस तरह से इस प्रकार के क्वेश्चन को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। सुन जैसे ये वाला हमारे पास एक और क्वेश्चन दे रखा है कि what is the Laplace inverse of this one, यार बड़ा अच्छे से कर सकते हो आप। क्या करेंगे सुन यहाँ पे let F s is equal to ये आ जाएगा log s into s plus one upon s square plus four. बेटा हम क्या करेंगे यहाँ पे लॉग, यहाँ पे ए है तो सुनिए करेंगे log s into s plus one minus log s square plus, बेटा लॉग की प्रॉपर्टी यूज कर ली हमने, है ना। नाउ इसको थोड़ा सा और अलग अलग कर दो बेटा, ये अलग अलग जा रहा है तो ये आएगा log s plus log s plus one, है ना, अलग अलग कर दिया, है ना।
ठीक है, लॉग की प्रॉपर्टी यूज करी। अब बेटा हम इसको डेरिवेटिव कर देंगे, तो बेटा एफ डैश एस की वैल्यू कितनी आएगी, one upon s plus one upon s plus one minus ये आएगा one upon s square plus four. और सुन एस स्क्वायर का हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, टू एस हो जाएगा, राइट। तो सुन इस तरह से यहाँ पे इसको हम करेंगे ना, हम क्या करेंगे, इसका लाप्लास इनवर्स निकालेंगे। तो Laplace inverse of F S जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, Laplace inverse of one upon s plus Laplace inverse of one upon s plus one minus two Laplace inverse of s upon s square plus four हो जाएगा। बेटा डेरिवेटिव है तो बाहर आगे क्या आ जाएगा, माइनस टी आ जाएगा, बताया था मैंने, है ना, जब भी डेरिवेटिव हटता है तो बाहर माइनस टी आ जाता है, बेटा ये तो वन हो जाएगा, ये हमारे पास ई की पावर माइनस टी हो जाएगा और ये हमारे पास क्या आएगा, कॉस टू टी हो जाएगा। बेटा माइनस टी को डिवाइड कर दो तो Laplace inverse of Laplace inverse of F S is equal to ये होगा वन प्लस ई की power minus t minus two cos two t upon minus का टी। इसमें ये हमारे पास क्या आएगा, इसका लाप्लास इनवर्स होगा। तो यार इस प्रकार से इसको बहुत इजीली हम कर सकते हैं, क्लियर है। सुन ये हमारे पास क्या होती है, Multiplication Property होती है। सुनिए क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे, प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप के और भी अगर आप मेरे वीडियोस देखना चाह रहे हैं, पूरी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। अगर आप CSIR NET, GATE और IIT-JAM exam की तैयारी करना चाह रहे हैं और अपनी शॉर्ट ट्रिक को बेहतर बनाना चाह रहे हैं, मेरे वीडियोस को यहाँ जाके देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.